खबर नजीबाबाद थाना क्षेत्र से है, जाके समीरपुर फाटक के पास दो युवकों की सड़क हादसे में दर्दनाक मौत हो गई। वहीं फिल्म प्रोड्यूसर व भाजपा नेता वसीम कुरैशी ने परिवार के साथ दुख साझा कर शोक व्यक्त किया। साथ ही वसीम कुरैशी ने दोनों युवकों के परिजनों को 2.5-2.5 लाख रुपए की आर्थिक मदद भी की। वहीं नजीबाबाद के गणमान्य लोगों सहित सभासद अजमत सिद्दीकी ने भी इस दुर्घटना पर शोक व्यक्त किया है। खबर लखीमपुर खीरी से है, जहां एक तरफ मुख्यमंत्री महिला सुरक्षा का दावा करते हैं, लेकिन यह दावा हवा हवाई साबित हो रहा है। वहीं ताजा मामला लखीमपुर खीरी के थाना उचौलिया से सामने आया है, जहां अपनी बहन के घर गई रेशमा आज तक वापस नहीं लौटी। बता दें कि 13 दिनों बाद भी अभी तक कोई सुराग नहीं मिल पाया। वहीं रेशमा के भाई और मां ने उचौलिया थाना पर दो लोगों के खिलाफ तहरीर दी, लेकिन पुलिस ने कोई मुकदमा दर्ज नहीं किया। वहीं रेशमा की जमीन पर उन लोगों ने कब्जा भी कर लिया है। साथ ही रेशमा की 12 वर्षीय बच्ची को भी अपने दबाव में रखा हुआ है। परिजनों ने मुकदमा दर्ज कर आरोपियों पर कार्रवाई करने की मांग की है।
अच्छा, कौन ले गया आपकी लड़की के?
देखो जुमेरात हमारे
कौन लेके गया आपकी लड़की का घर से?
मुस्तफ़ा को लड़का
अच्छा, फिर जो आपकी लड़की की ज़मीन है वो कौन इस समय कर रहा है, किसके कब्जा में है?
मुस्तफ़ा के लड़का ने कब्जा दूसरो नहीं
अच्छा, जो आपकी लड़की गायब हुई जिसको अभी तक कोई पता ना चला, आपका कोई शक है मुस्तफ़ा के ऊपर?
है अब सक।
शक है मुस्तफ़ा के ऊपर?
हाँ।
मेरी बहन जैसे लालपुर से जंडलपुर के लिए गई और मुस्तफ़ा का लौंडा ले गया,
क्या नाम है उसका लड़के का?
जाने आलम नाम है उसका। हाँ, तो जो ले गए वहाँ तो इन्होंने कहा कि वो सुबह आ जाएगी और रुक गई हैं वहाँ।
अच्छा, फिर क्या हुआ?
मेरी बहन आज तक नहीं आई और ये आ गए हैं।
अच्छा, आपने पुलिस को तहरीर दी है?
हाँ, तहरीर हमने दी चौलिया थाने में।
तो क्या बताया पुलिस ने, कोई कार्रवाई की है?
पुलिस ने यह बताया कि जैसे तुम ढूंढो जाके, इसमें हम क्या कर सकते हैं।
अच्छा, आपको मुस्तफ़ा के लड़के पे कोई शक है?
हाँ हाँ, चारों पे हमें शक है, तीन लड़के और मुस्तफ़ा।
किस मामले को लेकर शक है?
शक है कि यह संपत्ति हमारी बहन की जबरिया में जोत रहे थे। मेरी बहन ने कई दफ़े कहा छोड़ने को, तो इन्होंने छोड़ा नहीं, जो दे देते थे उसी में वो अपने गुजारा करती थी। रान बेवा मेरी बहन।
अच्छा, जो आपकी बहन की ज़मीन है वो मुस्तफ़ा जोतते हैं।
हाँ हाँ,
आपकी बहन ने उनसे कहा नहीं कि हमारी ज़मीन छोड़ो?
कई दफ़े कहा मगर नहीं जैसे छोड़ी।
वही खबर मैनपुरी से है, जहां एक व्यक्ति ने दबंगों पर फर्जी तरीके से मकान का बैनामा कराने, घर में घुसकर महिलाओं के साथ मारपीट करने, साथ ही मकान खाली कराने का आरोप लगाया। इतना ही नहीं, पीड़ित ने बताया कि दबंगों ने बेटे की हत्या करने की धमकी भी दी है। बता दें कि पीड़ित अधिवक्ता ने पुलिस अधीक्षक को शिकायती पत्र सौंपकर न्याय की गुहार लगाई है।
चौथी भी उसमें बैनामा में अंकित है।
हर तरीके से इनका बैनामा फर्जी है और जिन व्यक्ति उषा रानी से कराया है वो उषा रानी मैनपुरी में नहीं रह रही है तो सन 2008 से। इसके अलावा जो गवाह है वो भी उसमें आशीष कुमार पुत्र राजीव कुमार मोहल्ला कटरा में नहीं रह रहा है और एक गवाह उनका जो है स्वयं नीतीश कुमार का भाई है।
बैनामा कैंसिल भी हुआ था, कौन सी सन थी, किस सन में?
2005 में 10/5/2005 को हुआ, जो सिविल न्यायालय का मैंने बात संख्या बताया है 203/95 से।
जी।
उनकी तहरीर शिकायती प्रार्थना बताया था, जिस पर सीओ साहब जांच करने आए थे और सीओ साहब जांच कर रहे थे।
जी।
उस सीओ के सामने ही कहा थी इन्होंने जो है घटना की और उसके बाद सीओ साहब के जो है ने एक लड़का पकड़वा भी लिया था जो कोतवाली में बंद है और उसके अलावा अभी तक नहीं छूटा है।
सीओ के सामने विवाद हुआ पूरा। हम्म।
खबर देवास से है, जहां संविदा शोषण से मुक्त कराओ का नारा लिए संविदा स्वास्थ्य कर्मचारियों ने रैली निकाली। वहीं जिलाध्यक्ष व सीएचओ संगठन जिलाध्यक्ष ने बताया है कि संविदा कर्मचारियों के मंडुक पुष्कर में चल रही हड़ताल के 14वें दिन रैली निकालकर madhyapradesh सरकार को जगाने का प्रयास किया। साथ ही संविदा के समस्त कर्मचारी प्रदर्शन कर नारेबाजी करते हुए धरना स्थल से सयाजी द्वार पहुंचे। वहीं उन्होंने कहा कि यदि शासन समय रहते हमारी मांगे नहीं मानती है तो हमें कठोर कदम उठाना पड़ेगा, जिसकी संपूर्ण जिम्मेदारी शासन प्रशासन की होगी। साथ ही उन्होंने कहा कि शासन क्या हमारी मांगे मरने के बाद पूरी करेगा। वही मांग की है कि हमारी दो सूत्री मांगों को नियमित किया जाए, साथ ही बाहर किए स्वास्थ्य कर्मियों को भी वापस बुलाया जाए। उनका कहना है कि जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होती हैं तब तक यह आंदोलन जारी रहेगा। वही खबर मथुरा से है, जहां हिंदू महासभा के राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष ने मथुरा कृष्ण जन्मभूमि और ईदगाह के बीच चल रहे विवाद को लेकर फिर से बयान दिया है। उन्होंने कहा कि ईदगाह के अध्यक्ष डॉक्टर हसन ने कहा है कि मथुरा कृष्ण जन्मभूमि और ईदगाह के बीच विवाद को न्यायालय के बाहर सुलझाया जा सकता है। इसी बात पर पलटवार करते हुए राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष ने कहा कि हिंदू महासभा भी तैयार है, आपको हिंदू महासभा ईदगाह हटाने के लिए 10 एकड़ जगह मेवात में देने को तैयार है।
डॉक्टर हसन ने जो बयान जारी किया है कि मथुरा कृष्ण जन्मभूमि और ईदगाह के मध्य में जो विवाद चल रहा है उसको न्यायालय के बाहर बैठकर भी सुलझाया जा सकता है। डॉक्टर हसन साहब, हिंदू महासभा ने राम जन्मभूमि का केस लड़ा, हिंदू महासभा कृष्ण जन्मभूमि का केस लड़ रही है और हिंदू महासभा आपके लिए 10 एकड़ जगह खरीद कर देगी यदि आप यहाँ से इस ईदगाह के रूप में स्ट्रक्चर को यहाँ से ले जाएंगे तो हम आपको ब्रजवासी कोष के बाहर मेवात में 10 एकड़ ज़मीन खरीद के देंगे, क्योंकि यहाँ मथुरा में भव्य मंदिर बनना चाहिए भगवान कृष्ण का।
उसके लिए हम आपको 10 एकड़ ज़मीन मेवात में देने को तैयार हैं। हिंदू महासभा अपने पैसों से खरीद कर आपको ज़मीन देगी। आप अपने मुस्लिम पक्ष से बात कर लीजिए, क्योंकि मेवात में आपका मुस्लिम पक्ष भी ज़्यादा रहता है, वहाँ आपके लिए सुटेबल भी रहेगा। क्योंकि यह ब्रज 84 कोष है, ये भगवान कृष्ण के द्वारा ये बनाया हुआ गोलोक भूमि है। हम ब्रज 84 कोष में आपको 1 इंच भी ज़मीन नहीं देंगे। यदि आप बनाना चाहें तो मेवात में बना सकते हैं, हम आपको वहाँ 10 एकड़ ज़मीन खरीद कर देंगे।
खबर कन्नौज से है, जहां पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। बता दें कि पुलिस ने अवैध शस्त्र बनाने की फैक्ट्री का भंडा फोड़ दिया है। साथ ही बड़ी मात्रा में देशी तमंचे और कारतूस सहित तमंचे बनाने के उपकरण भी बरामद किए। वहीं दो अभियुक्तों को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। बताते चले कि पुलिस ने खुलासा किया कि गुरसहायगंज क्षेत्र में गुपचुप तरीके से फैक्ट्री चल रही थी। वहीं मामले में और भी लोगों के शामिल होने का शक है। फिलहाल पुलिस की जांच पड़ताल अभी जारी है।
थाना गुरसहायगंज क्षेत्र में आज एक अवैध शस्त्र फैक्ट्री पकड़ी गई है। इसमें दो अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है। जानकारी करने पर प्रकाश में आया है कि ये दोनों अभियुक्त नाजायज रूप से अवैध तमंचे बनाते थे और इसके साथ ही विभिन्न स्थानों से खाली खोखे कारतूसों के प्राप्त करके उनमें पुनः विस्फोटक सामग्री भर के उपकरणों के साथ में पुनः live राउंड्स तैयार करते थे। ये रिकवरी काफ़ी बड़ी मात्रा में हुई है। इसमें 14 अदद देशी तमंचा 315 बोर के, 7 अदद देसी तमंचा 12 बोर के, 84 अदद जिंदा कारतूस 315 बोर, 334 अदद खोखा कारतूस 315 बोर, 69 अदद बुलेट 315 बोर के। इसके अलावा शस्त्र फैक्ट्री में शस्त्र और कारतूस बनाने के उपकरण और सामग्रियां भारी मात्रा में बरामद हुई हैं। अग्रिम विधिक कार्रवाई प्रचलित है।
कितने आरोपी गिरफ्तार हुए सर?
दो आरोपी इसमें अब तक गिरफ्तार हुए हैं। आगे की पूछताछ और प्रकाश में नए तथ्यों को लाएगी, उसके आधार पर अग्रिम कार्रवाई होगी।
कहीं ना कहीं सर आगे आने वाला चुनाव है, कहीं ये चुनाव में यूज करने की तैयारी के लिए इतना बड़ा जखीरा इकट्ठा करना।
इस बात की पड़ताल की जा रही है कि क्या इसका संबंध चुनाव से है कि नहीं, इसके बारे में और जानकारी की जाएगी।
खबर चंदौली से है, जहां राष्ट्रीय पत्रकार संघ भारत की चकिया इकाई की पत्रकार संघ की मीटिंग संपन्न हुई। वहीं सर्वसम्मति से चंद्रभूषण चौबे को तहसील इकाई का अध्यक्ष सर्वसम्मति तथा करतल ध्वनि से मनोनीत भी किया गया। इस अवसर पर चकिया तहसील इकाई के सभी पत्रकार बंधु सम्मिलित रहे। बताते चले कि राष्ट्रीय पत्रकार संघ के कार्यवाहक राष्ट्रीय अध्यक्ष तथा चंदौली जिला के जिला प्रभारी, जिला अध्यक्ष व जिला संयोजक की देखरेख में चुनाव का समापन किया गया। ऐसे मौके पर खुशी का जश्न मनाते हुए एक दूसरे को मिठाइयां भी खिलाई।
वही खबर राजस्थान के जोधपुर से है, जहां पीपाड़ सिटी में गोकुल बाबू डिग्री कॉलेज में हेलमेट मूवी की प्रोड्यूसर और निर्देशक का जोरदार स्वागत किया गया। बता दें कि कॉलेज में फिल्म को प्रोजेक्टर पर दिखाया गया। वहीं फिल्म की कहानी सत्यता को दर्शाती है कि किस तरह लापरवाही से हम दुर्घटना का शिकार होते हैं। साथ ही यह संदेश देती है कि जब भी टू व्हीलर्स पर सफर करें तो फोन पर बात ना करें। वहीं प्रोड्यूसर स्नेहा भंडारी ने साइंस फैकल्टी के विद्यार्थियों को हेलमेट अवेयरनेस पर लेक्चर भी दिया। खबर madhyapradesh के धार से है, जहां पैतृक जमीन को लेकर चले आ रहे विवाद में एक युवक की हत्या हो गई। मृतक युवक अपने पिता को बचाने के लिए विवाद के दौरान बीच में आया, तभी आरोपियों ने अचानक उस पर हमला कर दिया। वहीं परिजन गंभीर स्थिति में अस्पताल लेकर जा रहे थे, तभी रास्ते में ही युवक ने दम तोड़ दिया। सूचना मिलते ही धर्मपुरी पुलिस टीम मौके पर पहुंची। इधर अस्पताल में पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया गया। अब पुलिस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। वही खबर महाराजगंज से है, जहां रामकुमार इंटर कॉलेज वन विभाग के बाकी रेंज के रेंजर जगदम्बा पाठक की अध्यक्षता में सुरक्षा माह के तहत गोष्ठी का आयोजन किया गया, जिसमें जंगली जानवर की सुरक्षा के माध्यम से विस्तार पूर्वक बताया गया। वहीं रेंजर जगदम्बा पाठक ने उपस्थित छात्र छात्राओं और अभिभावकों से जंगलों में जानवर दिखने पर वन विभाग को तत्काल सूचना देने की अपील की है।